हेलो दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का Daily Current Affairs की वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखते हैं पाँच मिनट में फटाफट पूरे दिन की करंट अफेयर। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। ये वीडियो सभी परीक्षाओं के लिए मास्टर वीडियो रहेगी। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना और अपने सभी दोस्तों को और अपने सभी ग्रुप में भी शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो की PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Unacademy पर मेरी फ्री लाइव क्लासेस देखने के लिए प्रोफाइल को फॉलो कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Unacademy पर कोई भी सब्सक्रिप्शन आप ज्वाइन कर सकते हैं। एसएससी से लेकर यूपीएससी तक किसी भी एग्जाम के लिए आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप कोड यूज करिएगा STUDY10, इस कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हेलीकॉप्टर इंजन के लिए एकल क्रिस्टल ब्लेड तकनीक को किसने विकसित किया है? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डीआरडीओ। देखिए, डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या होती है? Defence research and development organisation. DRDO की दोस्तों स्थापना हुई थी 1958 में। कब हुई थी? 1958 में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय नई दिल्ली में है और अभी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है दोस्तों डीआरडीओ के? जी सतीश रेड्डी। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, टेनिस टूर्नामेंट बार्सिलोना ओपन 2021 का खिताब किसने जीता? अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो फटाफट से आंसर बता दीजिए। बिल्कुल दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राफेल नडाल। देखिए, राफेल नडाल का यह बारहवां बार्सिलोना ओपन जीत है। और दोस्तों, राफेल नडाल कहाँ के खिलाड़ी हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, ये स्पेन देश से हैं, ये भी आपको याद रखना है। चलिए तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है, आईपीएल में 6000 रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर बता दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विराट कोहली, यानी कि option D is the right answer, ये आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, एसबीआई रिसर्च ने वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 10.4 प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, स्टेट बैंक की बात आई है तो स्टेट बैंक की स्थापना 1 जुलाई 1955 में हुई थी। मुख्यालय दोस्तों अभी मुंबई में है। ठीक है, चलिए इसकी टैगलाइन है दोस्तों, जितने भी बैंक वाले स्टूडेंट हैं वो याद रख सकते हैं, the banker to every Indian, ये इसकी टैगलाइन है। और दिनेश कुमार खारा अभी इसके अध्यक्ष हैं, ये भी आप याद रख सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। पांचवा क्वेश्चन है, किस देश ने बच्चों के पाठ्यक्रम में महाभारत और रामायण को शामिल किया है?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। तो किस देश ने बच्चों के पाठ्यक्रम में महाभारत और रामायण को शामिल किया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सऊदी अरब, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है, भारत ने किस देश की पनडुब्बी के आर आई नगाला 402 के साथ रेस्क्यू अभियान शुरू किया है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, सातवां क्वेश्चन है, how India votes and what it means पुस्तक लॉन्च हुई है। यह पुस्तक किस, आ, किसने लिखी है? तो फटाफट बताइए। दोस्तों, ये पुस्तक लिखी है प्रदीप गुप्ता ने, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है, यूनिसेफ के गुडविल एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा डेविड बेकहैम, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। अच्छा, बात आई है यूनिसेफ की। दोस्तों, यूनिसेफ की फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड। इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 में हुई थी, 1946 में, ये आपको याद रखना है। मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन है, पृथ्वी दिवस के अवसर पर कहां पर 3 लाख से ज़्यादा मोमबत्ती जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बैंकॉक में। ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन है, चीन ने अपने पहले मंगल मार्स रोवर को क्या नाम दिया है? तो इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताइए। दोस्तों, इसको नाम दिया गया है झुरोंग, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। दोस्तों, आज का टेस्ट क्वेश्चन है, 22वें राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन कहाँ होगा? ये मैंने आपको कल की वीडियो में क्वेश्चन कराया था, तो इसका आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक करिए, शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ में, और Unacademy पर अभी तक प्रोफाइल फॉलो नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से फॉलो कर लेना। और दोस्तों, अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो Telegram का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको भी जाके ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको सारी PDF मिलती रहेगी। Unacademy पर कोई भी सब्सक्रिप्शन आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो STUDY10 को लगा के ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं इंस्टाग्राम पे जाके मेरा नाम सर्च कर लेना Saurabh Malik 17 के, क्योंकि देखिए अभी जो माहौल चल रहा है उसके अकॉर्डिंग हमें एक दूसरे का बहुत ज़्यादा हेल्प करनी है और खुद का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। तो कोरोना से बिल्कुल भी डरना नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम होती है किसी भी प्रकार की तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और अच्छे से बढ़िया रहिए, घर पे बाहर मत निकलिए, अच्छे से खाइए पिए और बिल्कुल भी पैनिक मत होइए। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Take care everyone, bye bye.